Tiger 3 Manish Sharma द्वारा निर्देशित एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन थ्रिलर फिल्म है। यशराज फिल्म्स के तहत आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्मित इस फिल्म में सलमान खान, कैटरीना कैफ और इमरान हाशमी हैं। ये टाइगर जिंदा है 2017 का सीक्वल है और वाईआरएफ स्पाई यूनिवर्स की पांचवीं किस्त है। ये फिल्म युद्ध 2019 और पठान 2023 की घटनाओं पर आधारित है। फिल्म की घोषणा मार्च 2022 में की गई थी। मुख्य फोटोग्राफी मार्च 2021 में दिल्ली में शुरू हुई और मई 2023 में समाप्त हुई। फिल्म का संगीत प्रीतम द्वारा तैयार किया गया है। ये फिल्म 300 करोड़ रुपए के अनुमानित बजट में बनाई गई थी, जो ये यशराज फिल्म्स की अब तक की सबसे महंगी परियोजना बन गई। टाइगर 3 को दिवाली के अवसर पर 12 नवंबर 2023 को मानक आईमैक्स और अन्य प्रीमियम प्रारूपों में रिलीज किया जाना निर्धारित है। सलमान खान और कैटरीना कैफ को पिछली दो किस्तों में टाइगर और जोया के रूप में अपनी भूमिकाओं को दोहराने की पुष्टि की गई थी। फरवरी 2021 में इमरान हाशमी को प्रतिपक्षी के रूप में साइन किया गया था। रणवीर शौरी को एक था टाइगर से गोपी आर्य के रूप में अपनी भूमिका को दोहराने की पुष्टि की गई थी। विशाल जेठवा अक्टूबर में कलाकारों में शामिल हुए, जबकि रेवती और रिद्धि डोगरा को नवंबर में चुना गया। मुख्य फोटोग्राफी मार्च 2021 में दिल्ली और मुंबई में शुरू हुई। फिल्मांकन अतिरिक्त रूप से तुर्की में हुआ। अगस्त में सेंट पीटर्सबर्ग में एक कार का पीछा करने का दृश्य फिल्माया गया था। अतिरिक्त दृश्य सितंबर में ऑस्ट्रिया में फिल्माए गए। भारत में फिल्मांकन फरवरी 2022 तक नई दिल्ली में फिर से शुरू हुआ, जबकि आगे के एक्शन दृश्यों को अप्रैल 2023 में मुंबई में फिल्माया गया। द्वीप, जहां एक एक्शन सीक्वेंस के लिए एक बड़े सेट का निर्माण किया गया था। प्रमुख फोटोग्राफी मई 2023 में संपन्न हुई।